गंभीर अवस्था में मरीज को लेकर आ रही एक एम्बुलेंस बी आर टी एस corridor में आई बस में टकरा गई। हादसे में मरीज तो सुरक्षित रहा, लेकिन अटेंडर और एम्बुलेंस का चालक घायल हो गया। सूचना मिलने पर भनवर कुआं थाना पुलिस मौके पर पहुंची। टक्कर में एम्बुलेंस का आगे का हिस्सा बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया है। टी आई शशिकांत चौरसिया के मुताबिक घटना बुधवार देर रात नौ लखा चौराहे साइंस कॉलेज की है। खरगोन के एक निजी अस्पताल से एक मरीज को लेकर आ रही एम्बुलेंस आई बस से टकरा गई। हादसे में अटेंडर विजय चौहान और चालक दिनेश पुत्र राधे श्याम बिड़ला घायल हो गए। दोनों को निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हादसे के बाद मौके पर भीड़ जमा हो गई। मरीज को एम्बुलेंस से निकालकर दूसरी एम्बुलेंस से निजी अस्पताल ले जाया गया। लसूड़िया थाना क्षेत्र में भी बुधवार रात एक हादसा हुआ। इसमें एक बाइक सवार की मौत हो गई और दो लोग घायल हुए। बाइक सवार गलत दिशा में आ रहे थे। टी आई संतोष दूधी के मुताबिक घटना ओमेक्स सिटी के सामने की है। गलत दिशा में बाइक से आ रहे तीन लोग लोडिंग वाहन से टकरा गए। इस घटना में तीस वर्षीय गोविंद घायल की मौत हो गई, दो लोग घायल हुए हैं। बिजली बिल बकाया का झांसा देकर ठग ने एक व्यक्ति से पैंतीस हजार रूपए ठग लिए। बाणगंगा पुलिस ने आरोपित पर धोखाधड़ी का केस दर्ज किया है। आरोपित ने एनीडेस्क ऐप डाउनलोड करवा लिया था। पुलिस के मुताबिक फरियादी जितेंद्र पुत्र राय सिंह तोमर निवासी प्रीमियम पार्क कॉलोनी के पास फोन आया था। आरोपित ने कहा कि बिल न भरने पर कनेक्शन कट जाएगा। आरोपित ने मदद का आश्वासन दिया और एनीडेस्क ऐप डाउनलोड करवाकर पैंतीस हजार रुपए निकाल लिए।